बंधुओं, कार्तिक पूर्णिमा 26 नवंबर शुभ दिन रविवार को दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट पर आरंभ हो रही है, जो 27 नवंबर दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। कार्तिक पूर्णिमा अर्थात देव दीपावली का दीपक 26 नवंबर की रात्रि में ही जलाया जाएगा। मान्यता है कि इस दिन देवतागण भूलोक पर भ्रमण करते हैं, इसलिए देवताओं की प्रसन्नता के निमित्त अपनी सामर्थ्य के अनुसार घी का दीपक अथवा तिल के तेल का दीपक प्रज्वलित कर देवताओं को प्रसन्न करने की परंपरा है। देवतागण भी इस दिन दीपावली का पर्व मनाते हैं। स्नान दान की पूर्णिमा 27 नवंबर को संपन्न होगी, क्योंकि उदया तिथि के अनुसार 27 नवंबर को ही पूर्णिमा तिथि मान्य है, इसलिए 27 नवंबर को स्नान दान की पूर्णिमा संपन्न होगी। मान्यता है धर्म ग्रंथों के अनुसार कि इस दिन जगतपति भगवान विष्णु मत्स्य रूप में जल में विचरण करते हैं, इसलिए गंगा का जल अमृत के समान होता है। इसलिए साधकगण इस दिन स्नान कर भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता के निमित्त दान पुण्य करते हैं। कार्तिक पूर्णिमा में चंद्रमा को भी प्रसन्न करने का एक विशेष उपाय है। जिन साधकों के चंद्रमा विपरीत अथवा कुंडली में चंद्रमा कमजोर हैं, उन्हें चाहिए कि 26 नवंबर की रात्रि में गाय के कच्चे दूध से चंद्रमा को अर्घ दें। ऐसी जगह अर्घ दें कि जमीन में गिरने वाला दूध पैरों पर न पड़े। किसी तुलसी के गमले अथवा किसी वृक्ष के नीचे ही या किसी बड़े पात्र में वह जल गिरे, वह दूध गिरे अर्थात, और फिर उसी दुग्ध को अपने मस्तक पर तिलक लगाएं। इससे कुंडली में कमजोर चंद्रमा मजबूत होगा और चंद्रमा की अनुकूलता का लाभ भी प्राप्त होगा।